चिराग पासवान को सदन इस बार जमुई की जनता नहीं पहुंचने देगी। मैं आपके चैनल पर कह के जा रहा हूं, वहां का जनता जो है वह रोती रह गई, लेकिन चिराग पासवान ने स्वर्गीय रामविलास पासवान जी के शरीर को हाजीपुर तक जाने नहीं दिया। सांसद के भी रूप में चिराग पासवान फिसड्डी तो हैं ही, उनको जानकारी भी नहीं है। हमारे नेता आदरणीय पशुपति कुमार पारस जी की हर हफ्ते मुलाकात देश के यशस्वी प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी से होती है कैबिनेट बैठक में। बिहार एनडीए के नेता आदरणीय नीतीश कुमार जी हैं और नीतीश कुमार जी का विरोध, इसका मतलब एनडीए का विरोध। चिराग पासवान देखिए तेजस्वी प्रसाद यादव के इशारे पर नाच रहे हैं। समय रहते चेतने की जरूरत है, इनको गठबंधन से बाहर निकालने की जरूरत है, क्योंकि चिराग पासवान गठबंधन के अंदर भी एक गठबंधन बनाने का प्रयास कर रहे हैं। और चिराग जी के पास कोई सांसद तो है नहीं, न विधायक है, न एमएलसी है, वोट भी नहीं है, वो लोग आने में सक्षम नहीं है और उस मट्टी को एक बार उनके माथे पर लगा दिया जाए। चिराग पासवान ने सिरे से खारिज कर दिया।
2024 लोकसभा चुनाव और हाजीपुर सीट, कहीं ना कहीं हाजीपुर की जो सीट है वो हॉट सीट बनी हुई है और वो हॉट सीट बनी है चिराग पासवान जो जमुई के सांसद हैं और उनके चाचा केंद्रीय मंत्री पशुपति कुमार पारस के बीच, जो हाजीपुर के सांसद भी हैं। और ऐसे में हमारे साथ बात करने के लिए हैं राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी के मुख्य प्रवक्ता Chandan Singh, उनसे बात करेंगे। आपके सांसद हैं पशुपति कुमार पारस, हाजीपुर से सांसद हैं, लेकिन नजर अब हाजीपुर सीट पर चिराग की।
देखिए, हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं और मेरे स्वाभिमान हैं आदरणीय पशुपति कुमार पारस जी। देखिए, हाजीपुर पर तो कोई प्रश्न ही नहीं, नहीं है विशाल जी, क्योंकि देखिए भारतीय जनता पार्टी के हम सहयोगी हैं, हम प्रत्याशी नहीं हैं और 2014 से ही माननीय प्रधानमंत्री जी के साथ में खड़े हैं, अच्छे और बुरे वक्त में। आप कह सकते हैं कि भारतीय जनता पार्टी के ऑल वेदर फ्रेंड हम लोग हैं। अब कोई अगर दावा करता है तो लोकतंत्र है, स्वतंत्र है, कहीं से भी दावा कर सकते हैं, लेकिन दावे में क्या वास्तविकता है। जब अभी हम लोग भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय जेपी नड्डा जी से मुलाकात हुई हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी का, और सभी सांसद हमारे मौजूद थे, वहीं चिराग जी के पास कोई सांसद तो है नहीं, न विधायक है, न एमएलसी है, वोट भी नहीं है। जहां चुनाव लड़े वहां जमानत जब्त हुआ, वो चाहे उपचुनाव हो, चाहे विधान परिषद का चुनाव हो, या फिर अभी राजस्थान और मध्य प्रदेश में चुनाव लड़े वहां नोटा से भी हार गए। तो ऐसे नेता के, के बयान पर क्या प्रतिक्रिया दिया जाए?
नहीं, आप कह रहे हैं कि जेपी नड्डा से हमारी मुलाकात हुई, हमारे इतने सांसद हैं, लेकिन चिराग पासवान तो कहते हैं कि amit shah समय नहीं देते हैं और आप, आपके राष्ट्रीय अध्यक्ष जो हैं उनको।
अब कितना हास्यास्पद है, आप ही बताइए, आप प्रबुद्ध पत्रकार हैं। हमारे नेता आदरणीय पशुपति कुमार पारस जी की हर हफ्ते मुलाकात देश के यशस्वी प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी से होती है कैबिनेट बैठक में। उसी बैठक में इनके सहयोगी आदरणीय amit shah जी रहते हैं, आदरणीय राजनाथ सिंह जी रहते हैं। 28 केंद्रीय मंत्री एक साथ कैबिनेट बैठक में लोग करता है और उसमें आप कह रहे हैं कि हमको आदरणीय amit shah जी से समय नहीं मिलता है। कितना हास्यास्पद है और छोटी बात है। यानी एक सांसद के भी रूप में चिराग पासवान फिसड्डी तो हैं ही, उनको जानकारी भी नहीं है कि एक मंत्री का क्या क्षेत्राधिकार है। तो चिराग पासवान देखिए तेजस्वी प्रसाद यादव के इशारे पर नाच रहे हैं। बिहार एनडीए के नेता आदरणीय नीतीश कुमार जी हैं और नीतीश कुमार जी का विरोध, इसका मतलब एनडीए का विरोध, माननीय प्रधानमंत्री जी का विरोध, आदरणीय amit shah जी का विरोध, आदरणीय जेपी नड्डा जी का विरोध, और चिराग पासवान को बिहार के नेता, एनडीए के नेता, बिहार के मुख्यमंत्री आदरणीय नीतीश कुमार जी को ही नेता मानना पड़ेगा। अपनी स्थिति स्पष्ट आज तक चिराग पासवान ने नहीं किया। विरोध कर रहे हैं माननीय मुख्यमंत्री जी का, और मैं आपके चैनल के माध्यम से एनडीए के बड़े नेताओं से मांग करूंगा कि समय रहते चेतने की जरूरत है, इनको गठबंधन से बाहर निकालने की जरूरत है। क्योंकि चिराग पासवान गठबंधन के अंदर भी एक गठबंधन बनाने का प्रयास कर रहे हैं और ये एनडीए के लिए शुभ नहीं है। तो हमारे नेता की मुलाकात होती है कि नहीं होती है, ये अगर जानकारी चाहिए तो माननीय प्रधानमंत्री जी से पूछिए, उन्हीं के नेतृत्व में कैबिनेट में है। अगर ऐसा नहीं रहता तो आज पांच साल से हमारे नेता माननीय प्रधानमंत्री जी के साथ में मंत्री रहते। चिराग पासवान के तो हम लोग कितना बार सुने कि हर खरवास में मंत्री बन रहे हैं। तो बेचारे के साथ हमारे बहुत संवेदना है, हमको अच्छा नहीं लगता है कि ऐसे मारे मारे चिराग पासवान फिरते हैं। अरे राजनीति करनी है तो बड़ा सीरियस होके ढंग से पॉलिटिकल बात कीजिए, नॉन पॉलिटिकल बात करते हैं तो बड़ा अफसोस होता है। क्योंकि स्वर्गीय रामविलास पासवान जी के पुत्र हैं और जब हाजीपुर की चर्चा आपने शुरू ही की है तो मैं आपको याद दिला दूं कि स्वर्गीय रामविलास पासवान जी का जब देहांत हुआ था तो हाजीपुर से सैकड़ों लोग पटना आए और सबकी इच्छा थी कि स्वर्गीय रामविलास पासवान जी की कर्म भूमि रही है हाजीपुर, एक बार इनके शरीर को हाजीपुर में ले जाकर हम लोग जो है कि भ्रमण करा दें, वहाँ के जनता दर्शन कर ले, जो लोग आने में सक्षम नहीं है, और उस मट्टी को एक बार उनके माथे पर लगा दिया जाए। चिराग पासवान ने सिरे से खारिज कर दिया। वहाँ का जनता जो है वह रोती रह गई, लेकिन चिराग पासवान ने स्वर्गीय रामविलास पासवान जी के शरीर को हाजीपुर तक जाने नहीं दिया। कई ऐसी बातें हैं स्वर्गीय रामविलास पासवान जी की कीर्ति को धूमिल करने का काम चिराग पासवान लगातार करते रहे। अब बताइए, हाजीपुर से कौन नहीं जानता है इस देश में कि स्वर्गीय रामविलास पासवान जी अपने जीवित रहते अपने छोटे भाई को अपने अपना राजनीतिक उत्तराधिकारी बनाकर लोकसभा पहुंचाए और चिराग पासवान को जमुई से। तो जब जमुई की जनता का 10 साल आप वहां का प्रतिनिधित्व किए, अब भाग खड़े हुए, क्योंकि आपको लगता है कि जमुई से आप जीत नहीं पाएंगे, इसीलिए ना तो आप हाजीपुर में आ रहे हैं कि यहाँ पर हम ठग लें। इसका मतलब है कि स्वर्गीय रामविलास पासवान जी के लकीर को आप छोटा करना चाहते हैं। आप पिता तुल्य चाचा को गाली देते हैं, आप परिवार तोड़े, पार्टी आपने तोड़ा अपने अहंकार में, और एनडीए में जब मजबूती से रहना था तो उस समय भाग खड़े हुए और जाकर तेजस्वी और तेज प्रताप के चुनाव मैनेजर के तरह उनको चुनाव जितवाने में मदद करने लगे। आज उसी गठबंधन में आकर आप कटोरा लेकर खड़े हैं कि आपको एक जमुई सीट मिल जाए। तो इस हालात के लिए अगर कोई दोषी है तो वह स्वयं चिराग पासवान है और इनका जो गिरोहनुमा पार्टी है वो है। आज 11 सीट पर लोकसभा के प्रभारी आप देकर किसको ब्लैकमेल करना चाहते हैं? आदरणीय नीतीश कुमार जी को डराना चाहते हैं कि चार गो लोकसभा का प्रभारी हम आपके भी लोकसभा क्षेत्र में दे दिए हैं, 2020 की पुनरावृत्ति हम फिर से करेंगे। चिराग पासवान को सदन इस बार जमुई की जनता नहीं पहुंचने देगी, मैं आपके चैनल पर कह के जा रहा हूं।
क्यों, आखिर क्या वजह है? तो जमुई की जनता को भगवान मानते हैं।
अरे देखिए, जमुई की जनता ने आपको लोकसभा पहुंचाया, बहुमूल्य वोट दिया, किस लिए? उनकी उनकी आवाज सदन में उठाने के लिए। लेकिन आप जब सदन चलेगा, जब कोई विधेयक आएगा, जब माननीय प्रधानमंत्री जी का भाषण होगा, आप अपने हवा महल में आके सो जाइएगा, आराम कीजिएगा। अपना जमुई क्षेत्र आपको जाना नहीं है, दूसरे के क्षेत्र में भ्रमण करते रहिएगा, रील बनाते रहिएगा, फेसबुक पे उसको लगाते रहिएगा, ड्रोन से शूट कराइएगा। तो इस तरीके का जो राजनीति है यह एक मेंबर ऑफ Parliament को शोभा नहीं देता है। अभी राम मंदिर का प्राण प्रतिष्ठा था, आपने देखा कि चिराग पासवान, रणबीर कपूर, आलिया भट्ट, कैटरीना कैफ जैसे सरीखे जो बॉलीवुड के कलाकार हैं उनके साथ सेल्फी लेते दिखाई दिए। किसी भी कलाकार ने क्या चिराग पासवान के साथ भी सेल्फी लिया?
तो ये हल्कापन जो राजनीति में चिराग पासवान करते हैं, ऑन कैमरा झूठ बोलना, ये तेजस्वी प्रसाद यादव से इनकी बात होती है, एक निजी चैनल को इन ये बयान दे चुके हैं और उसके बाद ये पलट गए कि नहीं मेरी बात नहीं होती है। अरे बिरयानी खाने कौन गया था राष्ट्रीय जनता दल के कार्यक्रम में? जीभ लपलपाते आप पहुंच गए। एनडीए का क्या कोई सहयोगी गया था क्या? तो आप जो है राजनीति में सुचिता, मर्यादा, इन शब्दों पर अगर कायम नहीं रहेंगे तो एनडीए के तरफ से करारा जवाब मिलेगा।
24 में क्या होगा? मोदी के हनुमान कहते हैं, आप कहते हैं करारा जवाब मिलेगा, तो चिराग मोदी के हनुमान कहते हैं।
ये लंका में आग लगाने के जगह अयोध्या में आग लगा देते हैं। और इनकी महत्वाकांक्षा इतनी बड़ी है कि जिसके पास ना एक सांसद है, ना विधायक है, ना एमएलसी है, ना कोई पंचायत तक का जनप्रतिनिधि है, मुखिया तक नहीं है जिसकी पार्टी में, वो नेक्स्ट सीएम चिराग पासवान होंगे ऐसा लोग स्लोगन देते हैं। अभी आप, आप देखे होंगे, आप तो प्रेस मीडिया के साथी हैं, एक प्रतिष्ठित चैनल पे चल रहा था कि डिप्टी सीएम बनने वाले हैं। तो बताइए, इस तरीके का हास्यास्पद अफवाह उड़ाने का काम करते हैं। माननीय मुख्यमंत्री जी का चरण वंदना भी करना चाहते हैं और विरोध भी करना चाहते हैं। तो अगर एनडीए में रहना है तो आदरणीय नीतीश कुमार जी के का पैर पकड़कर माफी भी मांगनी पड़ेगी आपको, और उनको नेता भी स्वीकार करना पड़ेगा। अगर ऐसा नहीं कर सकते हैं तो क्षमा कीजिएगा, एनडीए में आपका जगह नहीं है।
क्या होगा 24 में?
24 में हम लोग जीतेंगे, सभी सीटों पर जीतेंगे। बस इनके सीट पर एक जो है ना डर है कि जनता इनको सिरे से खारिज कर देगी, उसमें ज्यादा मेहनत करने की जरूरत पड़ेगी।
हाँ। हाजीपुर में क्या होगा?
हाजीपुर में तो प्रचंड बहुमत से जीतेंगे। हमारे नेता लगातार हाजीपुर का दौरा करते रहते हैं और स्वर्गीय रामविलास पासवान जी के अनुज है ना, 77 से सेवा कर रहे हैं हाजीपुर की, एक एक गली और एक एक घर को जानते हैं।
हाजीपुर टिकट मिलेगा हाजीपुर से? चिराग दावा।
मैंने कहा कि आप प्रबुद्ध पत्रकार हैं, हम भारतीय जनता पार्टी के सहयोगी हैं। 2014 में हमको 7 सीटें मिली थी, 100 में 100% स्ट्राइक रेट था। 2019 में हमको 6 सीटें मिली थी लोकसभा की, 100 में 100% स्ट्राइक रेट था। तो 2024 में भी हमको 6 सीटें मिलेंगी। हमारे निष्ठा और ईमानदारी अगर गठबंधन देखेगा बीजेपी जदयू तो हमारी सीटें बढ़ भी सकती हैं, लेकिन बांटेंगे तो हम अपने दल में अपने लोगों को ना, हम प्रत्याशी नहीं ना है बीजेपी का कि बीजेपी हमको देगा टिकट। है बात समझिए, टेक्निकली जो लोग बोल देते हैं कि क्या हाजीपुर मिलेगा, क्या फलाने जगह मिलेगा, अरे हम मांग किससे रहे हैं, वो तो हमारा है ही। और भारतीय राजनीति में सिटिंग गेटिंग गो होता है, इसको कोई बदल सकता है क्या?
अच्छा,
कोई नहीं बदल सकता है।
मतलब जो आपकी सिटिंग सीट है उस पर आप ही रहेंगे।
हम ही रहेंगे, हम देखेंगे कि किस का क्या परफॉर्मेंस है। हमारे सभी सांसद अपने अपने क्षेत्र में एकदम खूंटा गाड़े हुए हैं और सबकी लोकप्रियता माननीय प्रधानमंत्री जी का देखिए अब 400 पार का है लक्ष्य।
हम्म, हम्म,
राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी, राष्ट्रीय परिषद और राष्ट्रीय कार्य समिति में भी स्पष्ट कर चुकी है कि हमको हर जगह माननीय प्रधानमंत्री जी का जो किया हुआ काम है, जो मोदी गारंटी है, उसको हर घर पहुंचाना है और जीत सुनिश्चित करनी है।
हम्म। लेकिन एक सीट पर संशय है चिराग पासवान के
बस जमुई का है, अब क्या कहा जाए। हमारे गुरु भाई हैं स्वर्गीय रामविलास पासवान जी, मेरे राजनीतिक गुरु रहे हैं।
हम्म, हम्म,
और चिराग पासवान तो उस समय राजनीति में भी नहीं थे जब मैं स्वर्गीय रामविलास पासवान जी का झोला ढो रहा था।
हम्म,
तो चिराग पासवान तो बहुत बाद में राजनीति में आए। तो गुरु भाई हैं, हम लोग का मोह माया इन पर रहता है। अब थोड़ा सा समय दें जमुई में और जनता से माफ़ी मांगे, आदरणीय नीतीश कुमार जी से माफ़ी मांगे, आदरणीय पशुपति कुमार पारस जी से माफ़ी मांगे। अरे गलती तो अनंत किए हुए हैं, लेकिन माफ़ी मांगेंगे तो बड़े लोग हैं, बड़ा हृदय है, माफ़ कर देंगे।
आ जाएंगे साथ।
आ जाएं तो हम अपने सिलाई मशीन पे उनको सिंबल दे के कहेंगे कि जाइए जमुई जाके लड़िए, अब प्रचार कर देंगे हम लोग तो जीत जाएंगे ही।
मतलब चिराग आएंगे साथ तो आप लोग करेंगे
चिराग को लड़ना आना चाहिए, हमारे सिलाई मशीन छाप पे लड़ें, देंगे सिंबल।
तो हमारे साथ राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी के मुख्य प्रवक्ता Chandan Singh थे, जिन्होंने सीधे तौर पर कहीं ना कहीं कहा है कि एनडीए की जीत तो सुनिश्चित है, लेकिन अगर कोई संशय है तो वो चिराग पासवान की जमुई सीट पर, जिस पर ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है, क्योंकि चिराग पासवान ने पिछले दस सालों में जमुई की जनता की आवाज़ कभी बुलंद नहीं की। हालांकि 2024 के चुनाव में देखना होगा कि चिराग पासवान किस सीट से चुनाव लड़ते हैं और हाजीपुर सीट जो हॉट सीट बना है उस पर एनडीए किस पर भरोसा जताती है। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द कर ले। फेसबुक पेज को फॉलो करना ना भूलें। सहयोगी अमित के साथ विशाल भारद्वाज।